Welcome guys, Vedemy की यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज यूनिट नाइन Biodiversity पे जो हम टॉपिक कवर करेंगे उसका नाम है fossil and living fossil organism. हम Fossil और Living Fossil ऑर्गेनिज्म के बारे में क्यों पढ़ने जा रहे हैं, तो इसका आंसर है CSIR फरवरी 2022 में आया हुआ ये PYQs, जिसमें दो कॉलम्स दिए हुए हैं। पहला कॉलम बिलोंग करता है Fossil ऑर्गेनिज्म से और कॉलम बी बिलोंग करता है Fossil की कैटेगरी Fossil और Living Fossil से। तो यहाँ पे Fossil की दो कैटेगरी दी गई हुई है, पहला है Fossil और दूसरा है Living Fossil, और चार ऑर्गेनिज्म दिए गए हैं। हमें बताना है कि इसमें कौन से Fossil कैटेगरी से बिलोंग करता है और कौन से Living Fossil कैटेगरी से बिलोंग करता है। अब इसका आंसर आप दोगे कैसे, जब आपको पता रहेगा कि Fossil ऑर्गेनिज्म क्या है और Living Fossil ऑर्गेनिज्म क्या है। तो चलिए इसको सॉल्व करने के लिए पहले हम इसका बेसिक कॉन्सेप्ट समझते हैं। तो इसका बेसिक कॉन्सेप्ट एक स्टोरी के थ्रू हम समझ सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है। ये क्या है, कोई डायनासोर था, सपोज कोई डायनासोर था, इधर उधर मस्त अपना पूरे अर्थ पे सराउंडिंग इधर उधर घूमता रहता था। फिर क्या है, उसका टाइम आ गया। क्या हुआ, उसका टाइम आ गया। सबका टाइम आता है, अपना टाइम भी आएगा, है ना। तो अपना टाइम आएगा उससे पहले हम ये पढ़ लेते हैं कि Fossil और Living Fossil क्या होते हैं। तो Fossil क्या होता है कि ये डायनासोर घूमता था इधर उधर, फिर इसके बाद क्या हुआ कि एक दिन इसका टाइम आया और ये मर गया, टपक गया। तो क्या हुआ कि जब ये मर गया तो क्या होगा होगा जैसे बरीड हो जाते हैं लोग, धरती के नीचे दब जाते हैं, वैसे ही ये भी बरी हो गया समहाउ। तो क्या होते हैं जब जनरली जानवरों के साथ तो यही होता है कि जब भी वो कहीं डेड पाए जाते हैं तो वो वहाँ वहीं पे पड़े रहते हैं। फिर धीरे धीरे उनकी बॉडी सड़ती है, गलती है, धीरे धीरे उससे क्या होता है, जो उसमें मसल्स होते हैं, फ्लैशेस होती हैं, जो मांस होता है वो क्या धीरे धीरे डिटोरियोरेट हो जाता है। डिटोरियोरेट होने के बाद जो वहाँ पे पार्ट बचता है वो बचता है बोन या ओनली हार्ड पार्ट। तो इस डायनासोर के साथ भी ऐसा ही हुआ और क्या बचा, सिर्फ बोन वाला पार्ट जो है इसका रिमेन रह गया। अब ये बोन वाला पार्ट धीरे धीरे इवोल्यूशन के पूरे टाइम में जो इवोल्यूशन है इसके ऊपर क्या सेडिमेंट्री रॉक्स जमते गए। क्या जमते गए, रॉक्स जमते गए, डर्ट जमता गया और बहुत सारी मिट्टी, ये लेयर्स जमती गई। तो ये क्या हुआ, धरती के नीचे दब गया। फिर सपोज किसी साइंटिस्ट ने किसी चीज़ की खुदाई करनी शुरू की कुछ ढूँढने के लिए, और उसे खुदाई में उस टाइम वहाँ पे क्या मिल गया, इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर मिल गया। उसने वो स्ट्रक्चर देखा और सोचा कि ऐसे एनिमल्स अभी तो नहीं पाए जाते, तो ये कब पाए जाते थे। तो वहाँ पे कार्बन डेटिंग और ये सब करके उनका एज पता किया जा सकता है कि ये कितने पुराने थे, और फिर हम इवेलुएट कर सकते हैं कि इतने सालों पहले कुछ ऐसे एनिमल्स दिखाई देते थे। ओके, तो यही चीज़ जो होती है Fossil होती है। आज जो बहुत सारे म्यूजियम्स में क्या होता है, डायनासोर्स के बोन स्ट्रक्चर या Fossil स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, वो इसी चीज़ का रिजेम्बलेंस दिखाने के लिए होते हैं कि पहले बहुत सालों पहले डायनासोर होते थे, डायनासोर एग्जिस्ट करते थे और उनका स्ट्रक्चर जो था वो कुछ ऐसा था। तो यह जो भी स्ट्रक्चर हम देखते हैं वो क्या है, वो डायनासोर्स की फॉसिल्स हैं। तो अब ये कहानी ख़त्म करते हैं और एग्जैक्ट फैक्ट पे आते हैं। तो Fossil ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं, Fossil ऑर्गेनिजम्स हम कैसे पता करते हैं? ये पता होता है उनके रिमेन से, उनके इम्प्रेशन से या उनके ट्रेसेस से, जैसे उनके पैरों के निशान। बहुत सारे जब खुदाई के टाइम या फिर किसी कोई लेयर हट जाती है सेडिमेंट्री रॉक्स की, तो हमें क्या मिलते हैं, कुछ इंप्रेशन मिलते हैं लाइक फुट प्रिंट और एनी फुट प्रिंट, हैंड प्रिंट और लाइक बोन्स, ऐसे ट्रेसेस। तो इन ट्रेसेस के थ्रू हम Fossil ऑर्गेनिजम्स का पता करते हैं और अक्सर ये रॉक्स, सेडिमेंट्री रॉक्स या जियोलॉजिकल फॉर्मेशंस के फॉर्म में पाए जाते हैं। ये रॉक्स या जियोलॉजिकल फॉर्मेशन दिखने में कुछ ऐसे होते हैं। अगर कोई ऑर्गेनिज्म किसी रॉक के अंदर, सेडिमेंट्री रॉक के अंदर दबता चला गया है और उस पर एक लेयर बनती गई है, तो एट द एंड उसके बोन का एक स्ट्रक्चर ही बचेगा, उसका क्या कंकाल बचेगा, उसका स्केल्टन बचेगा और उसका स्केल्टन कुछ ऐसा रॉक पे इम्प्रेशन जमा देगा। ओके, तो ये इम्प्रेशंस क्या होते हैं, ये इम्प्रेशन रीड किए जाते हैं, स्टडी किए जाते हैं पता करने के लिए कि इवैल्यूएशन के ऑर्डर, ऑर्डर ऑफ इवोल्यूशन पता करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। अब अगर हम ऐसे लिस्ट ऑफ Fossil ऑर्गेनिज्म पढ़ें तो इनमें क्या-क्या आते हैं, डायनासोर्स आते हैं, अमोनाइट्स आते हैं, ट्राइलोबाइट्स आते हैं, मैमोथ्स आते हैं, सेबरटूथ कैट्स आते हैं, ब्रैकियोपॉड्स, स्माइलोडॉन, आर्कियोप्टेरिक्स। आर्कियोप्टेरिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, डायनासोर इंपॉर्टेंट है, इक्थियोसॉरस, इक्थियोसॉरस जो कि क्या है, रेप्टाइल और डॉल्फिन के से मिलता जुलता एक्सटिंक्ट स्ट्रक्चर है। इसके अलावा जो पीवाईक्यू में पूछा गया था वो ये है कैलीमोडॉन। ओके, तो कैलीमोडॉन जो है वो जीनस स्फेंडॉन का आ, एक ऑर्गेनिज्म है जो southern Germany southern southern Germany में पाया जाता था। इसके अलावा एक और जो ऑर्गेनिज्म पीवाईक्यू में है वो है एंकाइलोस्फेंडॉन। एंकाइलोस्फेंडॉन भी क्या है, एक्सटिंक्ट जीनस ऑफ स्फेंडॉन का एक लिजर्ड है, लिजर्ड है। ओके, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेंगी कि कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म जो हैं वो Fossil की कैटेगरी में आते हैं। तो ये फिर से याद कर सकते हैं हम, dinosaurs, ammonites, trilobites, mammoths, sabertooth cats, brachiopods, Smilodon, Archaeopteryx, Ichthyosaurus, Callimodon and Ankylosphendon. Okay, तो ये कुछ आई हुई Fossil ऑर्गेनिजम्स की लिस्ट है। इसके बाद हम देखेंगे Living Fossil ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं। ओके, तो Living Fossil ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं ये देखने के लिए कभी-कभी क्या होता है कि आ, कुछ इम्प्रेशंस हमें ऐसे मिलते हैं जो एग्जैक्टली सिमिलर होते हैं अभी जो प्रेजेंट एनिमल्स हैं उनसे। तो हम इस बात का पता लगा सकते हैं कि ये जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं ऐसे ही ऑर्गेनिज्म बहुत सालों पहले भी पाए जाते थे और इनमें पूरे ऑर्डर ऑफ इवोल्यूशन में इनमें कोई इवोल्यूशन, कोई नया चेंज, कोई नई मॉर्फोलॉजी इंट्रोड्यूस नहीं हुई है। ये अभी भी वैसे ही दिखते हैं जै, जैसे 400 करोड़ सालों पहले दिखते थे या बहुत सालों पहले दिखते थे। तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम क्या बोलते हैं, Living Fossil ऑर्गेनिज्म। इनका एग्जाम्पल है horseshoe crab and ginkgo tree. ये बहुत कॉमन एग्जाम्पल है। इसके अलावा भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, कौन-कौन से हैं तो हम देख सकते हैं कि ये नॉटिलस, नॉटिलस है जो 167 मिलियन ओल्ड है, 167 मिलियन ओल्ड है। ये अपने इस Fossil में पहले भी ऐसे ही पाया जाता था और आज भी प्रेजेंट डे में भी ऐसा ही पाया जाता है। इसके अलावा एग्जाम्पल है जिंको ट्री की। जिंको ट्री का ये इम्प्रेशन बहुत सालों पहले 170 मिलियन ईयर्स पहले जो है इसका ओल्ड Fossil मिला हुआ है और ये ट्री आज भी एग्जिस्ट करता है, जिंको ट्री। इसके अलावा डायनासोर्स एरा का बेलेमोन बैटिस सिसमोंडे करके एक आइडेंटिकल जो है Living Fossil इसका भी मिला है। अब ये है निमेटोनोटस। ओके, ये क्रस्टेशियस पीरियड का Fossil है जिसे वेरी सिमिलर मिलता जुलता हुआ एक फिश अभी भी आ, पाया जाता है। ऐसे ही 490 मिलियन ईयर ओल्ड स्टार फिश का भी Living Fossil जो है वो पाया गया है।
इसी तरह सैंड डॉलर भी है, ये सैंड डॉलर का Living Fossil है। Horseshoe crab, solacene and jellyfish. Okay, तो ये सारे किसकी कैटेगरी में आएंगे? Living fossil. फिर से एक बार हम लिस्ट रीड कर लेते हैं, इसमें क्या है? हॉर्सशू क्रेब, सोलासिन, जिंको बाइलोबा, ये ट्री है, ये इसके लीव्स ऐसे दिखते हैं और ये ट्री एक बहुत बड़ी ट्री होती है, जिंको बाइलोबा। ओके, इसके अलावा तुआतारा, ये भी बहुत स्पेशल ऑर्गेनिज्म है जो कि अभी एंडेंजर्ड रेप्टाइल की कैटेगरी में है, बट ये भी क्या है, Living Fossil की कैटेगरी में है। फिर क्रिनॉइड्स हैं, इसके अलावा प्लेटिपस है, ये क्रिनॉइड्स हैं और ये प्लेटिपस है, ये भी Living Fossil की कैटेगरी में आते हैं। इसके अलावा आर्डवर्क एंड नॉटिलस, नॉटिलस हमने पहले भी देखा था कि ये Living Fossil की कैटेगरी में आता है, और ये आर्डवर्क, आर्डवर्क भी जो है वो Living Fossil की कैटेगरी में आता है। इसके अलावा कोमोडो ड्रैगन है, कोमोडो ड्रैगन है जो इंडोनेशिया में पाए जाते थे, और सैंड हिल क्रेन है, ये है सैंड हिल क्रेन। ओके, तो ये सारे हो गए लिस्ट ऑफ Fossil ऑर्गेनिज्म। अब हम, अ, जो है वो बढ़ेंगे अगले टॉपिक की तरफ। ये टॉपिक है हमारा Red data book से रिलेटेड, जिसमें हम क्या करेंगे, एंडेंजर्ड एनिमल स्पीसीज की लिस्ट को देखेंगे कि कौन से एनिमल्स क्रिटिकली एंडेंजर्ड हैं, कौन से एंडेंजर्ड हैं और कौन से वल्नरेबल की कैटेगरी में आते हैं। ये चीज़ें हम क्यों देखेंगे, क्योंकि इनसे रिलेटेड पीवाईक्यू बहुत बार पूछे गए हैं। जैसे कि एग्जाम्पल है ये पीवाईक्यू, इसमें पूछा गया है कि Bengal florican, Ganga river dolphin, Indian rhinoceros और इंडियन वल्चर कौन सी कैटेगरी में आते हैं, क्रिटिकल एंडेंजर्ड है, एंडेंजर्ड है या वल्नरेबल है। तो ऐसे ही एक दो क्वेश्चन और पूछे गए हैं, जैसे ये क्वेश्चन है, इसमें वाइट बेलिड हेरॉन के बारे में, गैंगेज रिवर डॉल्फिन के बारे में दोबारा पूछा गया है, गौर के बारे में और क्लाउडेड लेपर्ड के बारे में पूछा गया है कि ये किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। ओके, तो यहाँ हम कुछ IUCN Red List Animals को देखने जा रहे हैं जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड या एंडेंजर्ड है। जनरली जो रीज़न होता है एंडेंजर्ड या क्रिटिकली एंडेंजर्ड होने का वो है loss of habitat due to deforestation. Okay, अब यहाँ पे लिस्ट में आता है Sumatran orangutan, Amur leopard and vaquita. Okay, ये दिखते कैसे हैं? तो ये है सुमात्रन ओरंगुटान, ये है एमर लेपर्ड एंड ये है वैकिटा। ओके, अब आगे बढ़ते हैं।
इस लिस्ट में आगे बढ़ने पे क्या आ रहा है, जी, Javan rhino, mountain gorilla and hawksbill turtle, जिसमें Javan rhino and hawksbill turtle किस कैटेगरी में है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी में, जबकि माउंटेन गोरिल्ला जो है वो एंडेंजर्ड की कैटेगरी में है। अब ये तीनों कैसे दिखते हैं, ये तीनों कुछ ऐसे दिखते हैं। ये है जावन राइनो, इसके बाद है माउंटेन गोरिल्ला एंड ये है हॉक्सबिल टर्टल। तो इसमें और आगे बढ़ने पे हम देखेंगे कि Asian elephant, Sumatran tiger, Philippine eagle, Yangtze finless porpoise, ये चारों भी एंडें-, ये भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी में है, जिसमें एशियन एलिफेंट जो है वो एंडेंजर्ड की कैटेगरी में है, बाकी तीन Sumatran tiger, Philippine eagle and finless porpoise ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी में है। ये इमेजेस हैं Asian elephants and Sumatran tigers की। इसके अलावा ये फिलिपिन ईगल एंड ये फिनलेस पॉर्पोइज की। अब इस लिस्ट में हम आगे बढ़ेंगे, कुछ ऐसे एनिमल स्पीशीज के बारे में पढ़ेंगे जो इंडिया में लिस्टेड हैं, जो इंडिया में पाए जाते हैं और I U C N red listed हैं। ये नाम तो आपको याद रखने ही रखने होंगे क्योंकि मोस्टली स्पीशीज जो पूछे जाते हैं वो इंडियन होते हैं। तो ये हो गया पिग्मी हॉक, पॉर्कुला सेल्विना इनको बोलते हैं। यहाँ पे आपको याद रखना होगा कि आपको कॉमन नेम भी याद रखना है, ये चैलेंज है आप लोगों के लिए कि आपको कॉमन नाम भी याद रखना है और साइंटिफिक नेम भी याद रखना है। अगर आप यूनिट 9 अटेम्प्ट करने की सोच रहे हैं तो आपको ये कॉमन नेम और साइंटिफिक नेम दोनों ही याद होने चाहिए, क्योंकि कोई ठिकाना नहीं है कि जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो कॉमन नेम से पूछा जाएगा या पूछा जाएगा साइंटिफिक नेम से, तो आपको दोनों याद रखने हैं। तो पिग्मी हॉक है, इसके अलावा वाइट टूथ श्रू है, अंडमान वाइट टूथ श्रू है, जेंकिंस अंडमान स्पाइनी श्रू है, निकोबार वाइट टेल श्रू है। तो ये सारे क्या हैं, श्रू के कैटेगरी में हैं। ओके, इसमें कॉमन क्या है, क्रोकीडूरा, क्रोकीडूरा कॉमन है। अब अगर निकोबार से है तो क्रोकीडूरा निकोबारिका हो गया, जेनकिन श्रू है तो कोकीडूरा जेनकिंसी हो गया। अगर ये, अ, अंडमान वाइट टूथ श्रू है तो ये हो गया क्रोकीडूरा अंडमानीस। ओके, तो इस तरह से आप याद सकते हो, रख सकते हो कि श्रूज जो हैं, श्रूज उनके लिए यूज किया जा रहा है क्रोकीडोरा, क्रोकीडोरा। अब वो चाहे अंडमान से आए, निकोबार से आए या जेनकिन से आए।
तो ये तीनों याद हो जाएगा आपको। अब कोंदाना रेट हो गया, लार्ज रॉक रेट हो गया, नामादाफा फ्लाइंग स्क्वायरल हो गया, Malabar civet, Sumatran rhinoceros and Javan rhinoceros. ये जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड मैमल्स हैं जो इंडियन, अ, इंडिया में पाए जाते हैं। इसके अलावा अगर बर्ड की लिस्ट देखें तो ये काफ़ी लंबी है, इसमें पंद्रह स्पीसीज जो हैं वो लिस्टेड हैं बर्ड की लिस्ट में, जिसमें क्या है Beard's pochard, forest owlet, great Indian bustard, ये इंपॉर्टेंट वन है आपके लिए, Bengal florican, Siberian crane, spoon billed sandpiper, sociable lapwing, Jerdon's courser, white backed vulture, red headed vulture, white bellied heron, slender billed vulture and Indian vulture. Vulture के केस में आप क्या याद रख सकते हो? जिप्स वर्ड याद रख सकते हो। क्या? जिप्स। जहां भी वल्चर आएगा वहां जिप्स आएगा। अब अगर ये इंडियन वल्चर है तो ये जिप्स इंडिकस हो गया, स्लेंडर बिल्ड वल्चर है तो ये जिप्स टेनु ऑर्सस हो गया। ओके, ऐसे वाइट बैक्ड वल्चर हुआ तो जिप्सस बेंगालेंसिस हो गया। जिप्सस बेंगालेंसिस को आप कैसे भी याद कर सकते हो, यहाँ पे बंगाल आ रहा है नाम पे, जिप्सस बेंगालेंसिस, तो बंगाल में क्या फेमस है? वाइट रसगुल्ला, तो यहाँ से क्या याद रख सकते हो? वाइट बैक्ड वल्चर। ओके, तो वहां पे जिप्स से आपको वल्चर याद ही है, बेंगालेंसिस से क्या याद हो जाएगा? White back. ओके, अब रेड हेडेड वल्चर सार्कोजिप्स कैल्कस हो गया है ना, हिमालयन क्विल और पिंक हेडेड डक, ये सारे जो हो गए क्रिटिकली एंडेंजर्ड बर्ड स्पीशीज की लिस्ट है इंडिया में। इसके बाद बात करेंगे कुछ रेप्टाइल्स की। रेप्टाइल्स में जो मोस्ट कॉमन है वो है ग्रेवियलिस गैंगेटिकस, आपको ये याद ही रखना है। घड़ियाल जो है गैवियलिस गैंगेटिकस जो है बहुत इंपॉर्टेंट है रेप्टाइल्स में। इसके अलावा हॉक्सबिल टर्टल के बारे में हमने पहले भी बात की थी कि ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी में है। लेदर बैक टर्टल, फिर है फोर टोइड टेरापिन और इसका दूसरा नाम है river terrapin. Red crown roofed turtle या फिर बंगाल रूफ टर्टल भी इसको बोलते हैं। रेड क्राउन रूफ टर्टल या फिर बंगाल रूफ टर्टल, ये भी जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी में है। इसको हिंद, इसका कॉमन नेम जो है वो है बातागुर कछुआ। ओके, सीसापेरा डे गेको है। अब, अब कुछ नेम है एम्फीबियंस के जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड की ही लिस्ट में है। इसमें क्या है? Annamalai flying frog. Okay, Annamalai flying frog, तो अन्नामलाई को याद रखने के लिए मालाबैरिकस याद रख सकते हो, स्यूडो मालाबैरिकस याद रख सकते हो। Annamalai flying frog, pseudo Malabar rhesus. Gundia Indian frog, तो इसका तो नाम से ही पता चल रहा है Indiana gondica. Okay, Kerala Indian frog, तो यहाँ भी Indiana pyrrhoderma. Charles Darwin frog है तो ये नाम से पता चल रहा है Indiana Charles darwini. Okay, Cotiger bubble nest frog, तो यहाँ पे क्या है मिक्री कैक्सलस कोटिगेरिनस, कोटिगेरनेंसिस। अम्बोली है तो यहाँ अम्बोली बुश फ्रॉग है तो यहाँ भी नाम में अम्बोली आया हुआ है। चैलाजोट्स बबल नेस्ट फ्रॉग, तो यहाँ भी नाम में चैलाजोट्स आया हुआ है। तो अगर आप ये छोटी छोटी चीज़ें नोटिस करके याद रखना चाहोगे तो याद रखना इतना भी टफ नहीं है। कुछ कुछ चीज़ें तो आपको याद हो ही जाएंगी, सारा नहीं भी हो तो ऐसे जो कुछ दो चार नाम है वो आपको याद हो जाएंगे। फिर है small bush frog, green eyed bush frog and great bush frog. इसके अलावा है काइकट्स बुश फ्रॉग, नाम में इधर भी है। मार्क्स बुश फ्रॉग, तो यहाँ पे भी नाम में आपको मार्की मिलेगा। मुनर बुश फ्रॉग, यहाँ भी साइंटिफिक नेम में आपको मुनर्स मिलेगा। लार्ज पोनमुड़ी बुश फ्रॉग, यहाँ भी नाम में पोनमुड़ी मिल रहा है। रेस्पेल, रेस्प्लेंडेंट जो है वो रेस्प्लेंडेंट्स यहाँ मिल रहा है। ऐसे ही सुशील्स बुश फ्रॉग, तो यहाँ भी रोअर सुशीली मिल रहा है। शिलोंग बबल नेस्ट फ्रॉग, तो यहाँ, यहाँ शिलोंग जेंसिस जो है वो मिल रहा है। फिर टाइगर टोड, तो टाइगरिनस जो है वो यहाँ पे कॉमन मिल रहा है। तो इस तरह के कुछ नाम जो है आप ऑब्वियसली याद कर सकते हो। अगर आपको साइंटिफिक नाम याद रखना बहुत ही मुश्किल लगे तो आप कॉमन नेम याद रख के भी काम चला सकते हो कि अगर कभी कॉमन नेम से क्वेश्चन आए तो वो स्किप नहीं हो पाए। इसके बाद है कुछ एंडेंजर्ड फिश स्पीसीज जो इंडिया में है, तो उसमें क्या है Pondicherry shark, Ganges shark, Glypus gangeticus, gangeticus, फिर knife tooth sawfish, large tooth sawfish और लॉन्ग कॉम सॉफिश जिसको नैरो स्नाउट सॉफिश भी बोलते हैं। तो ये हो गई, अ, फिशेस की लिस्ट हो गई। अब हम देखेंगे ये अभी तक जो भी सीन था वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड के था। अब एंडेंजर्ड की लिस्ट में कौन-कौन से स्पीशीज हैं, तो उसमें है giant panda, lion tail macaque, blue whale. Blue whale जो है वो एंडेंजर्ड की कैटेगरी में है, क्रिटिकल एंडेंजर्ड में नहीं है। तो ब्लू वेल हो गया, जियांट पांडा हो गया, एशियाटिक वाइल्ड ऐश होगी, फिर ब्लैक लेमर हो गया और साइबेरियन क्रेन। ये हो गए आपके इंडेंजर्ड स्पीसीज। अब अगर वनरेबल स्पीसीज देखा जाए कि इंडिया में वनरेबल स्पीसीज कौन-कौन से हैं, तो ये हो गया नीलगिरी लंगूर, नीलगिरी लंगूर, फिर Nicobar flying fox, black buck, okay, clouded leopard, Nilgiri marten. Clouded leopard के बारे में लास्ट एमसीक्यू में पूछा गया था।
तो ये लिस्ट जो होती है वो यहीं पे ख़त्म होती है। इस लेक्चर के जो नोट्स हैं वो टेलीग्राम पे दे दिए जाएंगे, आप याद करने की उनको कोशिश करिएगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।